नमस्कार, Panchayati Times में आपका स्वागत है और मैं हूं कमल सिंह। दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से हम आपको समय दर समय रूबरू कराते रहते हैं, बताते रहते हैं और साथ में ही हमारा ये प्रयास होता है कि हम उन इलाकों की बात करें जो ग्रामीण इलाके हैं, जो भारत के ग्रामीण अंचल हैं, वो उनकी खबरें हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। और आज हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ की। जी हाँ, छत्तीसगढ़ का जशपुर इलाका है और इस इलाके के तीन गांव ऐसे हैं जो सरकार से परेशान थे, जो प्रशासन से परेशान थे। परेशान परेशानी का सबब था कि इन, इनका कहना था कि विकास नहीं हो रहा है, पानी के साधन नहीं है, स्कूल नहीं है, सड़कें नहीं है। ये तमाम बातें जो थी ये तीन गांव लेके काफ़ी टाइम से सरकार के पास अपनी चीज़ें लेके जा रहे थे, लेकिन जब कोई फ़ायदा नहीं हुआ तो इन तीनों गांवों ने पत्थरगढ़ी की जो व्यवस्था है वो लागू कर दी है। इस खबर में हम आगे बढ़ें उससे पहले आपको ये बताना जरूरी हो जाता है कि पत्थरगढ़ी आखिर होता क्या है। पत्थरगढ़ी जो होता है ये आदिवासियों की एक प्राचीन परंपरा है जिसके तहत गांव की सीमाओं को निर्धारित कर दिया जाता है और अवांछनीय तत्व जो हैं उन्हें गांव में आने से रोक दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे जो पत्थरगड़ी व्यवस्था लगाई गई है ये व्यवस्था थोड़ी अलग तरीके से लगाई गई है। ये व्यवस्था लगाई गई है ग्रामीण के जो इलाके हैं उन तीन गांवों के जो बॉर्डर्स हैं उनको निर्धारित कर दिया गया है, लेकिन साथ में यहाँ पे आने के लिए नेता, जो भी नेता, मंत्री, विधायक या एमपी जो भी हैं उन पे बैन लगा दिया गया है। यानी बिना किसी मुखिया के, गांव के जो मुखिया हैं उनकी परमिशन के ये लोग अंदर नहीं आ सकते। यहाँ तक कि डीएम और एसपी को भी गांव में जाने के लिए वहाँ के मुखिया से परमिशन लेनी होगी। ये तमाम बातें थी। ये जो पत्थरगड़ी की व्यवस्था वो इस तरीके से वहाँ पे लगाई गई है। वहाँ के लोगों का कहना है कि सरकार विकास की बात करती है, हमारे लिए जो चीज़ें वहाँ से मुहैया कराई जाती हैं सरकार की तरफ से वो उन तक पहुँच नहीं पा रही हैं, विकास नहीं हो पा रहा है, ज़मीन उनकी है, जंगल उनका है, उसके अंदर के खनिज पदार्थ उनके हैं, फिर भी उनको विकास नहीं मिल रहा है, रोजगार नहीं मिल रहा है, जिससे त्रस्त होकर वहाँ पे इन लोगों ने पत्थरगड़ी की व्यवस्था लगाई गई है। अब सवाल यहाँ पे ये खड़ा होता है कि आखिर सरकार की नीतियाँ कहाँ फेल हो जाती हैं। छत्तीसगढ़ के सुदूर इलाके में किसी आदिवासी बस्ती को पत्थरगड़ी व्यवस्था को लागू करनी पड़ जाती है। गांव की ऐसी तमाम बड़ी खबरों से हम आपको समय दर समय रूबरू कराते रहेंगे, बताते रहेंगे। अगर हमारा ये वीडियो आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।